हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Jiya और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी धनिए की चटनी बनाने की बिल्कुल आसान सी रेसिपी। ये चटनी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, तो इसके लिए वीडियो को फुल वॉच करिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो सबसे पहले मैंने ले लिया मिक्सी का जार और इसके अंदर हम डालेंगे पाँच से छः तीखी वाली हरी मिर्च। ये मैंने बारीक वाली हरी मिर्च ली है। साथ में हम डालेंगे लगभग सौ ग्राम के करीब धनिया। धनिया को मैंने अच्छी तरीके से धो लिया। साथ में इसके डंठल भी हमें डालने हैं, केवल पत्ती नहीं डालनी है। दो से तीन मैंने ली है ये लंबी वाली हरी मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक। आधा छोटा चम्मच डालेंगे हम जीरा। साथ में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हो, वरना इसको मिक्स कर सकते हो। साथ में मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच राई और आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर। अब थोड़ा सा पानी डाल देंगे। साथ में हम लेंगे नौ से दस लहसुन की कली। लहसुन को हमें छीलना नहीं है, बिना छीले ही लहसुन को इसके अंदर हम डालेंगे। तो थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसको हम दरदरा पीस लेना है। इसको हमें ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा ही पीसना है। तो वीडियो ज़रा सा अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। तो चटनी को मैंने पीस लिया है, मैं चम्मच से आपको दिखा देती हूँ। इसको मैंने दरदरा ही पीसा है। अगर आप चाहो तो इस चटनी को कच्चा भी खा सकते हो, ऑप्शनल है, कच्चा खाओ तो भी ये अच्छी ही लगती है। खाने के साथ में अगर इस तरीके की चटनी मिल जाए ना तो यकीन मानिए आप दो से तीन रोटी ज़्यादा ही खाओगे। अब इन चटनी के अंदर लगा लेते हैं छोंक। तो कढ़ाई के अंदर मैंने डाल दिया सरसों का ऑयल। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे नौ से दस कली लहसुन की। लहसुन को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। आधा छोटा चम्मच डालेंगे इसमें हम जीरा। लहसुन हो सके तो इस चटनी में आप थोड़ा ज़्यादा ही डालें, जितना लहसुन डालोगे चटनी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आप अगर इस तरीके से धनिया की चटनी बनाओगे तो धनिया नहीं खाने वाले भी इस तरीके से चटनी बना बना के रोज़ खाएंगे। तो लहसुन हमारा अच्छी तरीके से पक चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं चटनी जो हमने मिक्सी के अंदर पीस ली है। अब थोड़ा सा इसके अंदर हम डाल देते हैं पानी, लगभग आधा कटोरी के करीब, और इसको तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर हम पका लेते हैं ताकि धनिया का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो इस तरीके से आप चटनी अपने घर पर ज़रूर बनाएं, यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है। अगर आप चाहो तो इसको दाल चावल के साथ भी खा सकते हो, पराठे के साथ भी खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। तो आप अगर इस तरीके से चटनी बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी चटनी बनेगी। और आपने घर पर एक बार इस तरीके से चटनी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फिर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। तो ये लीजिए जी, गर्मा गर्म चटनी बनके हमारी तैयार है। तो आप देख सकते हो दिखने में जितनी अच्छी लग रही है ये चटनी, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। तो I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी। अच्छी लगी तो चैनल।